बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम अलेकूम विल्कम टो मैं चैनल होट फ्रेम आज मैं बनाने जा रहे हूं मिनी ब्रेड बिजस जो के बहुत ही जटबड बन जाएंगे और डेफिनेटली बच्छों को तो बहुत पसाद आएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए मैंने लिए हैं ब्रेड स्लाइस और एक अनियन लिया है यानि प्यास उसको मैंने चोटा चोटा सा काट लिया इसी तरह से टोमेटो लिया उसको चोटा चोटा सा काट लिया ब्लैक ओलिफ्स हैं तोड़े से और यह है चिली गार्लिक सॉस आप चाहें तो इसकी जगा पर पीजा सॉस भी यूज कर सकते हैं फिर उसमें जाएगी थोड़ी सी चीज मोजरेला या चैजर चीज जो भी आपके पास मुझूद हो मैंने चिकन के दो पीसिज ल से मिक्स कर दूँगी आप जरूरी नहीं कि इसमें तिका मसाला ही यूज करें आप चाहें तो सिर्फ ब्लैक पैपर डाल कर भी बना सकते हैं इसको आप अपने बच्चों के टेस्ट के कोई भी फ्लेवर इसको चिकन को दे सकते हैं यह तमाम चीजे हमारी रेडी हैं अब हम करेंगे ब्रेड का एक स्लाइस लेंगे और एक कटर के साथ अगर आपके पास कोई भी रॉंग कटर नहीं है तो आप किसी भी बॉटल का या कोई के लिए सकते हैं इसके साथ हम इसको सेरकल काटेंगे बड़ा व्य देखिये इस तरह से इसका एक सेरकल काट लेंगे इसी तरह से हम दूसरा बैड स्लाइस लेंगे और उसका भी उससे छोटे साइस का एक राउंड कटर लेंगे और इस सर्कुल को हम इसके सेंटर में से इसको कट करेंगे इस तरह से यह देखिए यह हमारे पास एक डोनट की शकल में आ जाएंगे हम इस तरह से जितने भी हमने पीजास बनाने हैं उनको हम कटिंग कर लेंगे हर पीजा के लिए एक हमारे पास डोनट होना चाहिए और एक हमारे पास इस तरह से एक रौंड उसका स्लाइस होना चाहिए ओके तो मैंने ये ब्रेड के सर्कल्स भी काट लिये हैं इस तरह से 4 circles मैंने काटे हैं और 4 इस तरह से मैंने रेंग काटे हैं क्योंकि 4 mini pizzas मैं बनाने जा रही हूँ हमारे प्रस जो bread के कनारे और अंदर से जो circles निकल कर बचे हैं उसको हम जाया नहीं करेंगे उसको हम grinder में डाल कर उनको piece कर हम bread crumbs बना कर freezer में रख सकते हैं जब चाहें हम easily उनको निकाल कर use कर सकते हैं तो इसके लिए अब मैं सबसे पहले एक circle लूँगी और 1 teaspoon chili garlic sauce या pizza sauce जो भी मेरे आप लोगों के पास होगी वो आप इसके उपर अच्छी तरह से spread करेंगे इसके किनारों तक अच्छी तरह से आपने इसको लगाना है इस तरह से लगाने के बाद आप एक circle उठाएंगे रिंग और इस रिंग को आप इसके उपर लगते हैं इस तरह से आप इसके उपर सबसे पहले थोड़ा सा हम चिकन डालेंगे थोड़े से हम अनियन्स डाल देंगे इस तरह फ्यू क्यूब्स इस पर जाएंगे टॉमेटो के इसी तरह से थोड़ी सी हम इसके उपर केपसिकम्स डाल देंगे आप चाहें तो केपसिकम्स या टॉमेटो इन चीज़ों को आप किसी दूसरी वेजिटेबल के साथ जैसे मश्रूम है उसके साथ आप रिप्लेस कर सकते हैं जैसे के आप या आपके बच्चे पसंद करते हैं अब इसके उपर डालेंगे चीज इस तरह से ही अपने चीज डाली और इसके ओपर हम रखतेंगे ओलिव्स औलिव्स भी आप जितने चाहें एड़ कर सकते हैं ये तमाम चीजें डालने के बाद मैंने एक एग लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा पानी एक चमश पानी डालकर उसको अच्छी तरह से बीट कर लिया अब एक ब्रश की मदद से मैं इस एक को इसके जो रिंग था उसके किनारों पर लगा दूँगी सिर्फ आपने इसको रिंग के किनारों पर लगाना है इससे जो मिनी ब्रेट पीजा बन रहा है इसका कलर बहुत अच्छा आएगा इसी तरह से हम तमाम पीजास को रेड़ी कर लेंगे यह सेंबल हो चुके हैं फोर मिनी ब्रेट पीजास अब इनको बेक करने के लिए मुझे किसी बेकिंग ओवन की ज़रूत नहीं है सिर्फ आप इसको टू मिनिट्स के लिए माइक्रो वेव ओवन में रखें और बस यह रेड़ी हैं अगर आपके पास माइक्रो वेव ओवन भी नहीं है तो फिर आप फ्राइंग पैन में इनको रखके आप इनको भी कुछ स्लो फ्लेम करें और उपर से कवर करें और जितनी और इनकी सबसे बेस्ट बात यह है कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंगिरिंट्स की जरूत नहीं है और बहुत जल्दी बन जाते हैं इनको जरूर बनाईएगा और अपनी दौाओं में मुझे याद रखिएगा अला हाफिज